हेलो नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है The Bharat Talks पे। बात करें karnataka में अभी हिजाब का जो मुद्दा है पूरी तरह से गरमाया हुआ है, भगवा वर्सेस हिजाब एक तरह से हो गया है, क्योंकि अगर हिजाब अलाउ करेंगे तो यहाँ पे भगवा वाले बोल रहे हैं कि हम भगवा पहन के आएंगे। ऐसे में कोर्ट तक मामला जा चुका है और अब यहाँ पे एक और बवाल छिड़ चुका है। दरअसल madhya pradesh में आज शिक्षा मंत्री ने साफ साफ कह दिया है कि अब पूरी तरह से यहाँ पे स्कूल कॉलेजों में अब यहाँ पे हिजाब अलाउ नहीं किया जाएगा। सबसे पहले वीडियो देखिए, उसके बाद मैं बताऊंगा आखिर कौन आगे आ गया है कि हम तो हिजाब यहां पहन के रहेंगे madhya pradesh में। सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए।
विद्यालयों में बच्चों के लिए ड्रेस कोड पर काम हम कर रहे हैं। सब विद्यार्थियों में समानता का भाव रहे, अनुशासन रहे और विद्यालय की एक अलग पहचान बने, इस पर स्कूल शिक्षा विभाग काम कर रहा है। madhya pradesh में अगले सत्र से ही हम इस प्रकार से, अ, गणवेश की सारी सूचनाएं प्रेषित करेंगे ताकि समय पर विद्यार्थी अपने गणवेश तैयार करा लें।
तो देखा आपने, madhya pradesh में साफ-साफ कह दिया कि अब यहाँ पे हिजाब पूरी तरह से बैन रहेगा स्कूलों के अंदर, कॉलेज के अंदर। और यहाँ पे ऐसे में आरिफ मसूद जो है वो कि कांग्रेस के विधायक है, वो कूद पड़े हैं। उन्होंने बोला अगर madhya pradesh में हिजाब को लेकर स्कूल और कॉलेजों में लगा प्रतिबंध तो होगी आर पार की लड़ाई, इसके लिए कानूनी लड़ाई के लिए भी तैयार है। ये कहना है आरिफ मसूद का। इनको ये नहीं पता कि शिक्षा के मंदिर का मतलब क्या होता है। देखिए क्या बोला इन्होंने।
और ये सब जो लोग योद्धा, जो फ्रीडम फाइटर हैं, इनका इतिहास पढ़ो, ये हिजाब में रह के अंग्रेजों से लड़े थे और देश आज़ाद कराया था। और madhya pradesh में इस तरह का कोई कृत्य नहीं करने दिया जाएगा। ये देश बाबा साहब के संविधान और गांधी की विचारधारा से चलेगा, गोडसे और इंदर सिंह परमार की जबान से नहीं चलेगा।
कि अगर madhya pradesh में हिजाब को लेकर किसी भी तरह से स्कूल और कॉलेजों में एंट्री नहीं दी जाती है तो वो आर पार की लड़ाई लड़ेंगे। इसके साथ साथ वो कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए भी तैयार हैं।
तो देखा आपने क्या बोला आरिफ मसूद ने, बोल रहा है कि भाई हिजाब बिल्कुल तरह यहाँ पे अलाउ करवाओ, नहीं तो हम कानूनी लड़ाई लड़ेंगे, बिल्कुल यहाँ पे बंद नहीं करने देंगे। ये कहना आरिफ मसूद का। स्कूल के अंदर एक ड्रेस कोड होना चाहिए विद्यालय में, कॉलेज में, लेकिन आरिफ मसूद जैसे लोग हैं जो मानने को तैयार नहीं है। आपका कहना है ऐसे लोगों के बारे में आप नीचे कमेंट जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, ज्यादा शेयर करें, सभी तक पहुंचे। और जाने से पहले काम जरूर कर दे, चैनल पर नया सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे, पास में जो घंटे का निशान उसको जरूर दबा दे ताकि हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।